WWE in 2025 अब जैसे पॉल हेमन बोलते हैं that is not just a prediction that's a spoiler. तो इस वीडियो को तो वैसे करेंगे 2025 में जाके एनालाइज, उसके मिड में या फिर एंड में, लेकिन 2025 वो साल होने वाला है जो कि आने वाले टाइम के लिए WWE को हमेशा के लिए बदल के रख देगा और 2025 WWE की हिस्ट्री का सबसे बढ़िया साल होने वाला है in terms of story line, content, product या फिर बिजनेस, किसी भी एस्पेक्ट में आप इसे देख सकते हो। और मैं आपकी ना इस वीडियो में एक तरीके से प्रेप करवाने वाला हूँ 2025 के लिए आपको किन चीज़ों के लिए प्रिपेयर हो जाना चाहिए। मस्त वीडियो में मजा आएगा आपको, अनकट है तो और ज़्यादा मेरे को भी फ्लेक्सिबिलिटी मिलेगी चीज़ों को बताने में। अब सबसे पहले देखो, अगर हम WWE के ना पिछले कुछ साल देखें, आप इसको 2017-18 से ही गिन लो, इवन उस टाइम की मैं बात कर रहा हूँ 2019-20, जब दिमाग खराब हो गया था एक रॉ का एपिसोड लाइव देखने में, स्मैकडाउन का एपिसोड लाइव देखने में कि भाई ये चल क्या रहा है। पैंडेमिक में फिर भी मैं बोलूँगा उसको थोड़ा बहुत क्रिटिसाइज किया जाता है, लेकिन वो फिर भी ठीक था। WWE ने जो भी उनके उस समय हिसाब से सुख सुविधाएं थी उस, उस हिसाब से बहुत बढ़िया डिलीवर किया, लेकिन उससे पहले तो मामला खराब चल रहा था। लेकिन एक चीज़ कॉन्स्टेंट थी, वो था बिजनेस के हिसाब से बेटर ग्रो करना। मैं अपनी डेली वाली वीडियोस के अंदर आपको अर्निंग कॉल बताता था, उसमें विंस मैकमैहन कहते थे भाई पिछले साल से 120% बेनिफिट हुआ है, मतलब डबल ट्रिपल में भी जा रहा था मामला। तो कॉन्स्टेंटली अगर आप देखो तो वो विंस के टाइम से ही ग्रो करना शुरू कर चुका था और कह सकते हैं triple H, Nick Khan, Rock वाला ये जिन्होंने सब मिलके किया, टीकेओ वाली जो चीज़ हुई उसकी वजह से उस चीज़ में और भी ज़्यादा बूस्ट आ गया। एंड उस पॉइंट पे एक ऐसी चीज़ होती थी जो कि हमेशा WWE के अगेंस्ट जाती थी और इस पॉइंट पर वो सही चल रही है। अब देखो कितना कॉन्ट्राडिक्टिंग है ये कि वो चीज़ जो कि WWE के बिजनेस के लिए बढ़िया होती थी उसको फैंस पसंद नहीं करते थे। एग्जाम्पल के लिए, अब ज़्यादा एग्जाम्पल में शायद मेरे पास रोमन रेंस का नाम ही आएगा क्योंकि वही वो सुपरस्टार थे जिनको जो हार्ड कोर या फिर जो बिल्कुल ओपिनियन देते हैं WWE के प्रोडक्ट पे उनको पसंद नहीं आते थे। अगर मैं इंटरनेट पर बात करूं, अगर जैसे रॉक और अंडरटेकर का मैच, अगर इसको स्टोरी लाइन वाइज देखो या जिस तरीके से इवन खुद अंडरटेकर बोलते हैं कि ये डिजास्टर था जो भी रोमन रेंस के साथ मैंने किया, बट स्टिल मैं आ, वो जो प्रोग्राम था वो रोमन रेंस को हेल्प किया तो ठीक है। तो अंडरटेकर खुद एडमिट करते हैं वो क्या कचरा था और WWE ने उस चीज़ को किया, लेकिन वो बिजनेस के हिसाब से बढ़िया था क्योंकि रोमन रेंस ग्लोबली एक बड़ा नाम बन चुके थे। वैसे ही रोमन रेंस और ब्रॉक लेसनर के जो 1 करोड़ मैचेस हुए हैं, जैसे वो Wrestleamania 38 को greatest WrestleMania main event of all time, देखो बहुत बड़ा मैच था ये, इसने डेफिनेटली WWE को बिजनेस भी बढ़िया करके दिया। लेकिन वो जो ओपिनियन फॉर्म करने वाली ऑडियंस होती है ना, उन, उन्होंने कभी भी ये बिजनेस ड्रिवन डिसीजन, जो इसको टर्म भी दिया जाता है WWE में, उस हिसाब से जब भी वो चीज़ें देखते थे यार ये तो बिजनेस के हिसाब से वो चीज़ ऑटोमेटिकली बेकार होती थी। लेकिन अब ट्रिपल एच के टाइम में आप देखो बिजनेस ड्रिवन डिसीजन जो भी लिए जा रहे हैं वो भी दोनों तरफ काम कर रहे हैं, WWE के प्रॉफिट में भी और फैंस को भी पसंद आ रहे हैं। अब इसके लिए मैं पिक करके बातें नहीं बताऊंगा क्योंकि आप ऐसे ही समझ सकते हो कि WWE को पहले से ज़्यादा प्रॉफिट भी हो रहा है और साथ में फैंस को जो प्रोडक्ट है वो पसंद आ रहा है। तो ये चीज़ पिछले कुछ सालों में चेंज हुई है, जो कि आप कह सकते हो उस पॉइंट पर WWE को लेके आ रही है जहां से और जो WWE वो ऊपर ग्रो करने वाली है। एंड 2025 एक चीज़ आपको पता है, ऐसा साल बन सकता है जहां पर WWE पहली बार दो ऐसे प्रीमियम लाइव इवेंट होस्ट करे जो कि टू नाइट्स के होने वाले हैं। रेसलमेनिया तो आपको पता है ट्रेडिशन बन चुका है WWE का हर साल का कि वो जो है इसको करते हैं। अब अगर आप देखो कि दूसरा कौन सा वो इवेंट बनने वाला है, तो मैंने बताया था आपको वॉइस ऑफ रेसलिंग वीडियो में कि समर स्लैम वो हो सकता है। समर स्लैम के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस में किया तो WWE ने ना सिर्फ अपने पीएलईज को अलग-अलग जगह करवाना शुरू किया जो कि ग्लोबली उनको ज़्यादा से ज़्यादा ऑडियंस अट्रैक्ट करने में मदद करता है, बल्कि अब टू नाइट्स के दो इवेंट वो करवा रहे हैं। तो इसका मतलब कि अब WWE उस चीज़ को अपना एक, एक तरीके से सक्सेसर बनाएगी रेसलमेनिया के बाद अब किसी और शो को भी दो इवेंट करने का। और हो सकता है आज से 2029 साल में जब हम बात करें तो हो, ऐसा भी हो सकता है कि Royal Rumble, Summer Slam, Survivor Series और रेसलमेनिया तो ऑब्वियसली वो तो है, ये सारे के सारे टू नाइट्स के ही बन जाए। लेकिन हम 2025 के ऊपर आ रहे हैं और 2025 की वो चीज़ जिसके लिए फैंस क्या सबसे ज़्यादा तो नहीं, सबसे ज़्यादा एक्साइटेड होने के लिए तो बहुत सारी चीज़ें वो अभी बताऊंगा वीडियो में, लेकिन रॉ का नेटफ्लिक्स पे जाना, मैं अपनी videos में तो बोल देता हूँ ऐसे मज़े मज़े में कि भाई अब तो मज़ा आने वाला है नेटफ्लिक्स में, उस टाइप का कंटेंट भी होगा, थोड़ा WWE का प्रोडक्ट एजी हो जाएगा, लेकिन उस नज़रिए से ही नहीं देखना है इसको, क्योंकि videos में बाकी videos में ज़्यादा डिटेल में जाने का मौका नहीं मिलता, आज मौका है। तो इसको आप ऐसा समझो कि कोई एक मूवी है जिसमें आपको एक्शन, थोड़ा सा एक्शन के साथ एक्शन ही बोलूँगा वैसे तो एक्शन है, मार धाड़ है, बहुत ज़्यादा खून खराबा हो रहा है, मतलब बिल्कुल एक बिल्कुल जो एक बिल्कुल होता है ना कि भाई मज़ा आ गया है क्या मारा पटक के। अब WWE के सीन में देखो, इनका तो काम ही रेसल करना है, लेकिन WWE को अपने एडवर्टाइजमेंट एडवर्टाइजर्स जो हैं, जो उनको एडवर्टाइजमेंट लेके आके देते हैं, मतलब कि उस, उस पीजी एनवायरनमेंट के अंदर रह के जो WWE प्रोडक्ट बनाती है, उसमें सोचो क्या हालात हो गई है कि ये ब्लड भी यूज़ नहीं कर सकते। तो ये हालात थे WWE के, वो तो अब चेंज हो गए हैं। तो इसे आप ऐसे देखो कि WWE अब अपने प्रोडक्ट को ऐसे पैकेज करने वाली है कि ये नहीं कि भाई उस टाइप का कंटेंट दिखेगा तो बस उसी से WWE चलेगी, उसके उस वो जो पीजी वाला बैरियर है उसको तोड़ के अब WWE अलग-अलग चीज़ें कर सकती है। जैसे कि ऑब्वियसली एक तो वही वाला वही वाला एंगल जो WWE को अचानक से व्यूज़ ला के देता है। अगर आप WWE के यूट्यूब में जाके मोस्ट पॉपुलर videos में जाओगे तो आपको समझ में आएगा कि कैसे WWE को भी पता है कि चीज़ें उनके प्रोडक्ट के लिए कैसे वर्क करती है और आज तक कैसे करी हैं। साथ में अगर उनको ज़्यादा थोड़ी एक्सट्रीम या ब्रूटैलिटी दिखानी है तो नेटफ्लिक्स वो चीज़ अलाउ करेगी। और मैं तो इस चीज़ के लिए भी एक्साइटेड हूँ कि अब वो नेटफ्लिक्स के ऊपर चले जाएंगे तो ट्रिपल एच ने खुद बोला है कि ग्लोबली कितने सारे लोगों के पास हमारा जो कंटेंट है वो पहुंचने लगेगा। जब ये नेटवर्क की बात होती है ना तो वो बस आया लाइव और चला गया, लेकिन नेटफ्लिक्स में अब वो पूरा नेटफ्लिक्स ओटीटी प्लेटफॉर्म की तरह वो है। तो इसीलिए WWE इसको देख रही कि भाई ये कितना डिफरेंट हो सकता है। और जैसे मैंने आपको बताया कि WWE एक्सपेरिमेंट कर सकती है, उनके पास कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है। और अगर आपको ऐसे लग रहा है ना कि भाई ये तो मंडे नाइट रॉ का ही बढ़िया सीन होगा, स्मैकडाउन का क्या होगा, एनएक्सटी का क्या होगा, तो अगर आप ऐसे सोच रहे हो कि रॉ कुछ अलग ही चले जाएगा बहुत ही आगे, तो वैसा नहीं होगा भाई। WWE को दोनों अपने सारी जो प्रोग्रामिंग है उसको कहीं ना कहीं सिंक में तो रखना पड़ेगा। अब ऐसा थोड़ी होगा कि उनको कोई चीज़ करनी है, वो स्मैकडाउन की चीज़ है तो वो उसको स्पेशली रॉ में लेके आ रहे हैं। थोड़ा आप कह सकते हो आगे होगा मंडे नाइट रॉ, और वो हमेशा ही रहा है, इसलिए मंडे नाइट रॉ को फ्लैगशिप शो कहा जाता था। लेकिन।
ऐसा भी नहीं होगा कि भाई वो बहुत ही ज़्यादा पीछे रह गया, क्योंकि फिर वो स्मैकडाउन उसके साथ कैसे सिंक में रहेगा। है तो WWE की प्रोग्रामिंग वो सेम, तो इतना भी मुझे लगता है पीछे नहीं होने वाला। बट मंडे नाइट रॉ में जो चीज़ें होंगी वो थोड़ी ज़्यादा डिफरेंट होगी और WWE के पास पूरी फ्रीडम है। और ट्रिपल एच ने बोला भी कि वो वेट नहीं कर सकते और ज़्यादा। बहुत सारे लोगों ने इस बात को लेकर आपत्ति भी जताई होती है भाई कि हम तो अपने शो में हैं और हम ही नहीं कर सकते वो चीज़ें जो कि हम करना चाहते हैं, लेकिन Netflix में ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला। अब Wrestleamania 41 के ऊपर आ जाते हैं। मैंने सारे नोट्स बनाए हुए हैं ताकि मैं भूल ना जाऊँ सारी चीज़ें बताने, बहुत लंबी सारी, बहुत लंबी चौड़ी बातें हैं। तो देखो Wrestleamania 40 को कहा गया greatest WrestleMania of all time. ये आप चीज़ देखना जरा, जब भी विंस मैकमैहन का टाइम होता है उन्होंने बताना जरा क्या क्या नाम दिए। मेरी इतनी मेमोरी तो आजकल सही नहीं लग रही मुझे। स्टूपेंडस Wrestleamania नाम दिया, एक वो greatest main event of all time जो उन्होंने रोमन रेंस और ब्रॉक लेसनर के मैच को नाम दिया था। वो बस मार्केटिंग के हिसाब से बहुत अच्छे होते हैं, लेकिन क्या उन एक्सपेक्टेशन पर फिर वो चीज़ें खरी उतरती हैं, वो हमेशा एक सवाल रह जाता है। लेकिन अगर मैं अब भी आपसे पूछूं कि क्या हम Wrestleamania 40 को greatest WrestleMania of all time कह सकते हैं, तो मेरे ख्याल से बहुत सारे लोगों का जवाब हाँ होगा। स्पेशली अगर उस रोमन रेंस और कोडी रोड्स के सिर्फ मेन इवेंट मैच को उठा के देख ले तो भाई क्या क्या हुआ था वहाँ पे, ऊपर से रॉक की इन्वॉल्वमेंट थी वहाँ पे, तो वो सारा एंटरटेनमेंट वाला पैकेज था फैंस के लिए, इसलिए इसे ऐसा कहा गया। अब Wrestleamania 41 जो कि ट्रिपल एच ऑलरेडी कह चुके हैं कि Wrestleamania 40 को वो पीछे करने का प्लान कर रहे हैं। और Wrestleamania 41 की मैं जब बात कर रहा हूँ तो यहाँ पर जो सुपरस्टार्स हैं वो ब्लड लाइन की स्टोरी लाइन के साथ जैसा इस साल हुआ था, मैं पिछले साल तो नहीं बोल दिया मैंने Wrestleamania 40 को, इस साल ही हुई ऑब्वियसली, Wrestleamania 41 नेक्स्ट ईयर होगी। तो ये ब्लड लाइन की स्टोरी भी ऐसे चलने वाली है। मैचेस की पॉसिबिलिटी है रोमन रेंस, रॉक, फिर साथ में कोडी रोड्स भी हैं, फिर ये सोलो सिकोआ वाली स्टोरी लाइन, ब्लड लाइन की स्टोरी तब तक कहाँ पहुंच जाएगी। तो ये तो अकेले ही वो स्टोरी लाइन है जो कि 2025 का पूरा साल निकाल देगी। और अगर मैं आपसे बात करूं उस बड़े ड्रीम मैच की, तो उसकी भी होने की पॉसिबिलिटी 2025 साल में है, जो कि रोमन रेंस वर्सेस रॉक के बीच में है। और शायद Wrestleamania 41 यानी 2025 वो वाला साल बन सकता है कि आपको साल में दो बार कंपीट करते हुए दिखाई दे जाए रॉक। हो सकता है वैसे ये वाला साल भी बन जाए, पता कि साल का एंड हो, लेकिन 2025 में भी आप एक्सपेक्ट कर सकते हो कि रॉक मल्टीपल टाइम रेसल करेंगे। और सबसे बड़ी बेनिफिट वाली चीज़ यही हुई है भाई कि ये जो रॉक बंदा है अब इसने अपने पैसे लगा दिए WWE में, मतलब कि अब इसके स्टॉक्स हैं, ये जो होल्डिंग है वो रखता है टीकेओ की। तो अब ऐसे में ये होगा कि ना सिर्फ रॉक के आने से उनको इंडिविजुअल खुद का बेनिफिट है बल्कि कंपनी का बेनिफिट है, तो वो भी फिर कंपाउंड होके ऐसे होगा कि रॉक को ओवरऑल अपने बिजनेस बनाने में ही फायदा होने वाला है। तो इसलिए उनकी जो डेडिकेशन है वो WWE के लिए वो पहले से ज़्यादा बढ़ जाएगी। और इससे ज़्यादा मैं क्या ही बोलूँ भाई कि ये वो, ये वो साल हो सकता है 2025 जब आपको रॉक और रोमन रेंस का मैच फाइनली देखने को मिलेगा। और शायद कोडी रोड्स और द रॉक वाला भी मैच वही है जिसकी Wrestleamania 40 के टाइम पर हमने इतनी तगड़ी स्टोरी लाइन देखी थी, वो Wrestleamania 41 के टाइम में होगा जो कि अगेन 2025।
साल में ही आता है। एंड लास्ट चीज़ तो नहीं है ये, लेकिन शायद अकेली ऐसी चीज़ जो कि 2025 साल हमको WWE मतलब 2025 वो साल होगा इस चीज़ के लिए जिस, क्या बोल रहा हूँ मैं 2025 वो साल होगा हम याद रखेंगे इस चीज़ के लिए, और वो है जॉन सीना का फेयरवेल टूर। WWE ने उसको ऑलरेडी अनाउंस कर दिया है। पॉसिबिलिटी देखो ज़रा आप, अभी तो मैं आपको एक सिनेरियो भी इमेजिन करवाने वाला हूँ और फिर आपको समझ में आएगा कि वो चीज़ क्या तगड़ा इंपैक्ट लेके आ सकती है। पहली चीज़, ये जो जॉन सीना है वो पंक के साथ मैच कर सकते हैं, वो ओटन के साथ मैच कर सकते हैं, वो रॉक के साथ मैच कर सकते हैं, वो भी जितने भी आप नाम सोचो, ड्रू मैकिंटायर या फिर गुंथर, वो सारे ड्रीम मैचेस जो कि फैंस देखना चाहते हैं उसको करवाने का ये WWE के पास अच्छा मौका है। इवन 17 टाइम वर्ल्ड चैंपियन भी जॉन सीना बन सकते हैं। और अगर सबसे बड़ा मैच अगर मैं बोलूँ, John Cena versus the Rock, एक बार इसको सोच के देखो, ये मैच ऑलरेडी पहले भी हो चुका है, दो बार इसने रेसलमेनिया को मेन इवेंट किया हुआ है, once in a lifetime, twice in a lifetime वाली चीज़ हो गई थी। अब सोचो इस पॉइंट पे जब WWE से भी रॉक पॉपुलर हुए, जॉन सीना भी, मतलब रॉक और जॉन सीना दोनों WWE की वजह से पॉपुलर हुए हैं। अब आप ये सोचो दोनों बंदे हॉलीवुड में भी जा चुके हैं, तो अब ना सिर्फ WWE की ऑडियंस के लिए बल्कि सोचो हॉलीवुड जिस, जिसकी अपील पूरे वर्ल्ड में है। इवन आप किसी भी कंट्री में देखो, हॉलीवुड ही वो जगह है जिसको अगर मूवीज़ की बात होती है तो उसको रखते हैं, हाँ भाई ये तो टॉप पे ही है, मूवीज़ तगड़ी सबसे हॉलीवुड की होती हैं। अब मैं इधर उधर नहीं जाऊँगा बॉलीवुड में या फिर के ड्रामा जो भी है मुझे पता नहीं, लेकिन हॉलीवुड पॉपुलर कितना, मैं ये कहना चाह रहा हूँ, बस इतना समझो। तो उस नज़रिए से हॉलीवुड का सुपरस्टार जॉन सीना और WWE का सुपरस्टार जॉन सीना और उधर रॉक हॉलीवुड का सुपरस्टार और WWE का सुपरस्टार, तो अगर WWE इनका भी क्लैश करवा देती है ये रेसलमेनिया के टाइम पे या फिर उसके अराउंड पूरे सीजन में, पूरे फेयरवेल टूर में, कभी भी WWE के पास मौका है। रेसलमेनिया तो आई थिंक वो सही जगह नहीं है, लेकिन पूरे 2025 साल में कभी भी, तो अब आप सोच के देखो ये किस लेवल पे WWE को लेके जा सकता है। रोमन रेंस अपने अलग ओटीसी वाले कैरेक्टर के साथ आए हुए हैं, तो इतनी सारी पॉसिबिलिटी है। मैं तो कह रहा हूँ ये भाई 2025 साल आने से पहले ज़रा अच्छे से अगर WWE की सारी स्टोरी लाइन के साथ उसको फॉलो करें तो उसका जो मज़ा है 2025 में जब वो कंक्लूड करेगी तो देखने में बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा। और जैसा हमने इस साल को बहुत एंजॉय किया है अब तक, वैसे तो अभी मिड में ही है हम, रेसलमेनिया का सीजन हमने इस साल कितना एंजॉय किया, ये मुझे लग रहा है शुरुआत है। जो ट्रिपल एच बातें बोल रहे हैं तो खुद ही कह दिया भाई अभी तो ये सब शुरुआत है, तुमने अभी, तुमने अभी कुछ देखा ही नहीं है जो हम खुश हो रहे हैं अभी रोमन रेंस का ओटीसी वाला कैरेक्टर देख के। तो इस हिसाब से 2025 वो साल होने वाला है जो कि अब तक का WWE का ग्रेटेस्ट ईयर बनेगा। 2026 की बात भी करेंगे शायद, लेकिन फिलहाल अभी तक का सब कुछ देखें तो 2025 में वो सारी चीज़ें होने की पोटेंशियल है। आप बताओ आप 2025 को किस तरीके से देखते हो, और देखेंगे जरा 2025 जब साल एंड होगा तो कितनी हमारी एक्सपेक्टेशन जो डिलीवर हुई है। लेकिन ये काम ट्रिपल एच करने में माहिर हैं तो ज़्यादा सवाल शायद मैं उठाऊंगा नहीं। बाकी अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी, ऐसे ही WWE से रिलेटेड कॉन्टेंट आता रहता है यहाँ पे, तो आप चैनल को SUBSCRIBE और वीडियो को लाइक कर सकते हो। और तब तक फिर लेते रहो ज़िंदगी के मज़े।